हेलो बच्चों, welcome to Rezang La education. मेरा नाम है भारती और मैं हूं आपकी ज़ूलॉजी एजुकेटर। आ, हम लोगों ने biotechnology कर लिया था, प्रिंसिपल्स कर लिया था, उसके प्रोसेसेस हम लोगों ने कर लिए थे, हमने पूरा एक मेथड जान लिया था, मतलब टेक्निक हमने जान ली है, ठीक है, हमने टेक्निक जान ली है, अब उस टेक्निक को यूज़ करने का समय है। तो इस चैप्टर में आज जो हम लोग चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं that is biotechnology and its application. अब इस biotechnology में जो हम लोगों ने पढ़ा है पहले, हमने जो टेक्निक्स जानी है कि कैसे कैसे हम लोग इतनी सारी अलग-अलग genetically modified organisms बना सकते हैं, ट्रांसजेनिक प्लांट्स, ट्रांसजेनिक एनिमल्स बना सकते हैं, उन सारी टेक्निक्स के बारे में हम लोगों ने ऑलरेडी पढ़ लिया है कि कैसे ये होता है, ठीक है। अब कहाँ यूज़ हो रहा है, किस तरह यूज़ हो रहा है और कैसे हमारे लिए बेनिफिशियल है, ये हमें जानने का समय आ गया है, ठीक है। अब हमें क्या करना है, हमें, हमने क्या किया यार, हमने ना सब कुछ समेट लिया है, है ना, हमने सब कुछ इकट्ठा कर लिया है। अब उस इकट्ठे करी हुई चीज़ को यूज़ करने का समय है, नॉलेज को यूज़ करने का समय है। जैसे आप लोग करोगे, आप लोग जो भी पढ़ोगे उसके बाद आप पेपर में अपनी पूरी नॉलेज क्या करोगे, उधर डाल के आओगे, है ना, सारी नॉलेज उधर यूज़ करके आओगे कि यहाँ ये आता है, ये पढ़ा है, ये है, वो है। तो सब कुछ आप क्या करने वाले हो, यहाँ पर हम लोग करेंगे अप्लाई, ठीक है। Biotechnology हमने पढ़ा था, biotechnology क्या है, basically it is the field जहाँ पर जेनेटिकली जीन्स को, है ना, चेंज करके, ऑल्टर करके कुछ ना कुछ नया बनाया जा रहा है, कुछ ना कुछ नया बनाया जा रहा है, ट्रांसजेनिक चीज़ें बनाई जा रही हैं जो हमारे लिए क्या है, बेनिफिशियल है या किसी और चीज़ के लिए बेनिफिशियल है, है ना। तो उन चीज़ों की क्या करी गई है, प्रोडक्शन करी जा रही है, ठीक है, ठीक है। अब biotechnology बेसिकली अगर हम लोग इंडस्ट्रियल स्केल पे देखें, इंडस्ट्रियल स्केल्स हम लोगों ने लास्ट एग्जांपल जो किया था बायो प्रोसेसिंग का, कि हम दवाई बना रहे हैं, हम लोग उसको कैसे कैसे हम लोग बनाएंगे, है ना, हम लोगों ने वो एग्जाम्पल किया था। तो अब अगर हम लोग इंडस्ट्रियल स्केल पे, इंडस्ट्रियल स्केल क्या है, बहुत बड़ा स्केल, बहुत लार्जर स्केल की अगर हम लोग जब बात करते हैं तो हम बोलते हैं क्या, उसको इंडस्ट्रियल स्केल बोलते हैं, ठीक है। इंडस्ट्रियल स्केल पे biotechnology बेसिकली यूज होती है in the production of biopharmaceutical, है ना, बायोफार्मास्यूटिकल्स के लिए यूज होती है और, अ, genetically modified organisms के लिए यूज होती है। किसके लिए, देखो किस पे, इंडस्ट्रियल स्केल पे, इंडस्ट्रियल स्केल पे या फिर लार्ज स्केल प्रोडक्शन के अंदर जब हम लोग biotechnology की बात करते हैं तो कहाँ कहाँ यूज हो रही है, बायोफार्मास्यूटिकल्स में यूज हो रही है, या फिर genetically modified organisms बनाने में यूज हो रही है। क्या बनाने में? Genetically modified organisms बनाने में यूटिलाइजेशन हो रही है, ठीक है। अब इसके अलावा अगर हम लोग बात करें और कौन-कौन सी फील्ड है जहां पर हम लोग biotechnology यूज़ कर सकते हैं, तो भाई लंबी चौड़ी लिस्ट है, है ना। आजकल biotechnology इस टाइम पे बहुत हर ऑलमोस्ट हर जगह यूज़ हो रही है, है ही इतनी इंपॉर्टेंट, तभी तो आपके सिलेबस में है। इम्पो-, जो ही चीज़ इंपॉर्टेंट नहीं है वो तुम्हें क्यों पढ़ाएंगे, है ना। इंपॉर्टेंट है इसलिए बताई जा रही है। तो फॉर एग्जांपल मेडिसिन्स में यूज़ हो रही है, थेरापेटिक्स में यूज़ हो रही है, डायग्नोस्टिक्स में यूज़ हो रही है। किस किस में बोला मैंने? मेडिसिन में, थेरापेटिक्स में, नेक्स्ट डायग्नोस्टिक, कुछ ना कुछ डायग्नोस करने के लिए, कुछ ना कुछ पता लगाने के लिए, कोई बीमारी है नहीं है, उन सब चीज़ों को पता लगाने के लिए क्या यूज़ हो रही है? Biotechnology यूज़ हो रही है। इसके अलावा बायो रेमिडेशन में, agriculture में, waste management में, क्या बायो रेमिडेशन में, agriculture में, waste management में, या बोल सकते हैं वेस्ट ट्रीटमेंट में, वेस्ट को और कैसे यूटिलाइज करा जा सकता है, वो भी किससे हमने जाना है, biotechnology यूज़ करके हमने उसको और अच्छे से क्या किया है, यूटिलाइज किया है, करेक्ट है। नेक्स्ट और किसमें यूज़ कर सकते हैं? फूड टेक्नोलॉजी में, फूड साइंस में और एनर्जी प्रोडक्शन में। किसमें? फूड साइंस में। अच्छा, आपको बताना चाहूँगी कि, अ, जैसे एक biotechnology की में आजकल बीटेक बीएससी हो रही है, ऐसी ही बीटेक इन फूड टेक्नोलॉजी भी हो रही है। जो हल्दीराम से पूरे टेस्टिंग, टेस्टिंग वगैरह करते हैं, क्वालिटी एनालिसिस होते हैं, वो उस फील्ड में जा रहे हैं। तो यहाँ पर क्या हो गया, फूड साइंस हो गया, और क्या हो गया, एनर्जी प्रोडक्शन में क्या यूटिलाइज हो रहा है, आपकी biotechnology यूज होती है। सोचो सोचो, मतलब ये तो बस छोटी सी लिस्ट है जो मैंने आपको बताई है, इसके अलावा कहाँ कहाँ यूज़ हो रही होगी, ठीक है, कहाँ कहाँ यूज़ हो रही होगी। अब इस चैप्टर में, इस चैप्टर में हम लोग बेसिकली बात करने वाले हैं दो फील्ड्स की, जहां पर हम लोग देखेंगे कि कैसे हमने बायोटेक को यूज़ किया। कौन सी है वो? वो दो फील्ड्स है बच्चों आपका मेडिसिन मेडिसिन्स में बात करेंगे हम लोगों ने कैसे यूज़ किया है, और दूसरा हम लोग बात करेंगे Agriculture में। किसमें? Agriculture और मेडिसिन में हमने biotechnology को कैसे यूज़ किया है, हम इन इस चैप्टर में आ, क्या करेंगे, बात करेंगे इन दोनों की। और कैसे यूज़ करा है, हमने यूज़ किया है by the method of gene cloning. Gene cloning के वजह से हमने क्या यूज़ करा है, जीन क्लोनिंग की हेल्प से हमने क्या चेंजेस लेके आए हैं in medicine and in agriculture, वो हम लोग देखेंगे इस चैप्टर में। ठीक है, किसके वजह के, किसके वजह से चेंजेस आ रहे हैं, क्या कौन सा प्रोसेस है वो, जीन क्लोनिंग। ठीक है, इस जीन क्लोनिंग से क्या-क्या डिफरेंसेस आए हैं, क्या-क्या हमने बेटर करा है, उन सब के बारे में बात करेंगे हम लोग इस चैप्टर में। स्पेसिफिकली कौन सी दो फील्ड की बात कर रहे हैं, मेडिसिन और Agriculture. तो let's start की मतलब biotechnology हमें चाहिए क्यों, मतलब ऐसा क्या चेंज हुआ है। मतलब क्वेश्चंस तो बहुत सारे हैं कि क्या चेंज हुआ है, पहले भी तो मेडिसिन बन, बनती थी, तो biotechnology ने ऐसा क्या न्यू किया है, तो कोई बताएगा मुझे? मतलब पहले भी मेडिसिन बन रही थी, पहले भी microorganism से नए नए प्रोडक्ट बन रहे थे, उनकी नेचुरल कैपेबिलिटीज को यूज करके। ट्रेडिशनल biotechnology की वो डेफिनेशन याद है ना, जब हम लोगों ने ट्रेडिशनल मेथड biotechnology के अनुसार क्या बोला गया है कि organisms की नेचुरल नेचुरल कैपेबिलिटीज यूज करके हमने क्या बना रहे हैं, हम लोग बहुत सारे नए प्रोडक्ट्स बना रहे थे, है ना। लेकिन फिर ऐसा क्या हुआ कि हमें biotechnology ने मतलब ऐसा क्या किया, क्या नई चीजें बना दी कि biotechnology आज के टाइम पे इतनी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो गई। और क्या किया से पहले मतलब ये चीजें हुई क्यों, हम बायोटेक पे क्यों आए? तो यूजुअली हम लाइफ में आगे कैसे बढ़ते हैं, जब हमें लगता है कि ये चीज़ हमारे पास क्या है, कम है, इससे हमें बेटर हो सकता है और हमें रास्ता दिखता है कि मैं और ऐसे बेटर कर सकता हूँ, तो वो मैं करूँगा, है ना। सेम यहाँ पर भी ये हुआ। हो क्या रहा था कि पहले जो microorganisms थे उनकी नेचुरली उनको क्या करा जा रहा था, उनके नेचुरली सिंथेसाइज प्रोडक्ट को यूज किया जा रहा था, मतलब उनकी नेचुरल कैपेबिलिटीज को यूज करा जा रहा था। सिर्फ लोअर organisms को यूज किया जा रहा था। क्या सिर्फ लोअर organisms ही बच्चों क्या हो रहे थे, यूज हो रहे थे? यार हायर organisms में भी तो ऐसा होता है ना कि कुछ कैपेबिलिटी होगी, है या नहीं है, कुछ ना कुछ तो होगा यार तुम लोगों में, है? जल्दी बता दो, जल्दी बता दो क्या क्या कैपेबिलिटीज है तुम में। तो यार लोअर ऑर्गेनिज्म को यूज कर रहे थे, हैं, और उनके नेचुरल प्रोडक्ट को यूज कर रहे थे। तो और हायर organisms को यूज नहीं किया जा रहा था। तो इन जब इन पॉइंट्स को हम लोगों ने देखा तो ये सब चेंज किया है किसने, मतलब नेचुरल कैपेबिलिटीज से आगे बढ़े हैं और हम लोगों ने फर्दर उनको यूज़ किया है। हमने और organisms को, सिर्फ लोअर ऑर्गेनिज्म को छोड़ के बाकी organisms को भी क्या किया है, यूज़ किया है। तो हम बोल सकते हैं कि ये सब चेंज किया है किसने, जीन क्लोनिंग ने। किसने चेंज किया है? इस जीन क्लोनिंग के वजह से ये सारी चीज़ें, ये सारे रिस्ट्रिक्शंस क्या हुए हैं, टूटे हैं और हम क्या हो गए हैं, थोड़ा सा आगे बढ़ रहे हैं, ठीक है। अब जब भी बच्चों में बात करती हूँ किसकी, जीन क्लोनिंग की, तो जीन क्लोनिंग क्या है? बेसिकली जीन क्लोनिंग फॉर क्या है, gene cloning for an important animal और प्रोटीन। जब देखो हमने बात करी थी, हमने पूरा प्रोसेस पढ़ा था। क्या प्रोसेस पढ़ा था कि मेरे को एक डिजायरेबल जीन चाहिए, है ना, मुझे एक, मैंने एक डिजायरेबल जीन ढूंढा, अब उस डिजायरेबल जीन का मैं चाहती हूँ वो किसी और ऑर्गेनिज्म में भी डाल दूँ ताकि उस डिजायरेबल जीन का क्या हो, आ, फायदा उस दूसरे ऑर्गेनिज्म को भी मिले, ठीक है। तो क्या किया मैंने, उस डिजायरेबल जीन को निकाला, किसी वेक्टर में डाला और नए होस्ट में डाल दिया ताकि मैं उसको बहुत ज़्यादा सिंथेसाइज कर सकूं और उसको दे सकूं जिसको मेरे को असल में देना था वो जीन, ठीक है। तो ये हमने क्या करा, जीन क्लोनिंग में हमने बात कर ली, हमने पूरा प्रोसेस देख लिया है। क्या प्रोसेस देखा था कि हमने डिजायर्ड जीन ली, ठीक है, ये डीएनए लिया, इसको आपके प्लाज्मिड वेक्टर में डाल दिया, फिर इस वेक्टर को होस्ट के अंदर डाल दिया। अब इस होस्ट को हमने क्या करा, मल्टीप्लाई करवाया। मल्टीप्लाई करवाने का क्या मकसद था, ताकि हमारे पास बहुत सारे डिजायर्ड जीन हो सके, है ना, यही सब किया था। तो एक मिनट, ठीक है, तो हमने ये सब किया था, ठीक है, करेक्ट है। अब let's start, है ना, स्टार्ट करते हैं। हमने बेसिक जान लिया कि क्यों किया, कैसे किया, क्यों हुआ, कैसे हुआ, हमने जान लिया। अब हम लोग आ जाते हैं फील्ड पे, है ना, कि अब आज की क्लास में हम लोग क्या करने वाले हैं, agriculture application in agriculture start करेंगे। क्या करेंगे, एप्लीकेशन इन एग्रीकल्चर हम लोग स्टार्ट करेंगे, ठीक है। लिख लो जल्दी जल्दी, हेडिंग लिखो तुम भी मेरे साथ साथ, एप्लीकेशन इन एग्रीकल्चर।
ठीक है, हमने जैसे कि मैंने आपको बताया इस चैप्टर में बेसिकली हम लोग Agriculture में कैसे कैसे यूज़ हुआ है, कैसे कैसे अप्लाई हुआ है और Medicine में कैसे कैसे यूज़ और अप्लाई हुआ है उसके बारे में हम लोग यहाँ पर बात करते हैं। ठीक है, अब देखो, अब सबसे पहले Agriculture में बायोटेक को यूज़ करने की ज़रूरत पड़ी क्यों, है ना, ज़रूरत पड़ी क्यों, पहले उस पे आते हैं। क्योंकि हम लोग सोल्यूशन वही देते हैं जहां प्रॉब्लम होती है। प्रॉब्लम कुछ तो होगी जिसको हमें सॉल्व करना था, तो हमने वो सॉल्व करी कैसे, biotechnology से। ठीक है, बट ऐसी क्या ज़रूरत आन पड़ी थी, तो ज़रूरत ये थी कि यार टाइम के साथ पॉपुलेशन बढ़े जा रही थी। टाइम के साथ क्या हो रहा था, पॉपुलेशन बढ़े जा रही थी। जितनी पॉपुलेशन बढ़ रही थी उतना खाने की कमी हो रही थी, यानी कि स्कैरसिटी बढ़ रही थी। पॉपुलेशन बढ़ेगी तो स्कैरसिटी बढ़ेगी, तो स्कैरसिटी को अवॉइड करने के लिए हमने यूज किया biotechnology. स्कैरसिटी को ध्यान से सुना, पॉपुलेशन बढ़ी जिसके वजह से स्कैरसिटी आई, स्कैरसिटी आएगी तो हमें कुछ ना कुछ तो सोल्यूशन निकालना पड़ेगा। उस सोल्यूशन के लिए हमने क्या यूज किया, biotechnology को हमने यूज किया है। ठीक है, क्लियर है। अब देखो, इन biotechnology के वजह से, मतलब इस biotechnology के वजह से हमने देखा कि फूड प्रोडक्शन बढ़ा है। हमने कुछ मेथड्स यूज करे, हमने कुछ टेक्निक्स लगाई, उसके बाद हमने देखा कि फूड प्रोडक्शन क्या हुआ है, इंक्रीज हुआ है। तो एक बार देख लेते हैं कि किस किस चीज से food production can be increased. ठीक है, पहले क्या देख लेते हैं, food production can be increased by, food production can be increased by, ठीक है, तो जो पहला टाइप है वो है आपका एग्रोकेमिकल बेस्ड Agriculture. ठीक है, क्या है, agrochemical based agriculture, agrochemical based structure. ठीक है, स्ट्रक्चर नहीं Agriculture. अरे यार क्या करते हो यार तुम लोग भी, बेस्ड Agriculture. एक क्या मेथड था Food Production को इंक्रीज करने का, वो था आपका एग्रोकेमिकल्स यूज करना इन दी Agriculture. एग्रोकेमिकल्स यानी कि यूज ऑफ केमिकल प्रोडक्ट्स, है ना। हमने क्या किया, केमिकल्स प्रोडक्ट का यूज किया, केमिकल प्रोडक्ट्स का यूज किया ताकि हम लोग फूड की क्वालिटी, सॉरी फूड की जो क्वांटिटी है, क्रॉप यील्ड है, वो इंक्रीज कर सके। तो हम लोगों ने यहाँ करा, क्या किया है, हमने use of chemical use of chemicals, है ना, केमिकल प्रोडक्ट हम लोगों ने यूज करे, जैसे कि आपके हो गए pesticides. अब यार इन pesticides में बहुत तरह के pesticides आ जाते हैं, आपको पता है पेस्टिसाइड यानी कि पेस्ट को मारने वाले। इसके अलावा हमारे पास क्या होते हैं, आपके पास इंसेक्टिसाइड्स होते हैं, हर्बिसाइड्स होते हैं, फंजीसाइड्स होते हैं। ये सब क्या है, ये सब फंजीसाइड फंजाई, इंसेक्टिसाइड इंसेक्ट और हर्ब्स यानी कि जो हमारे आ, क्या कहते होते हैं, हमें अनवांटेड प्लांट्स लग रहे हैं, उनको मारने के लिए, उनको ख़त्म करने के लिए हमने क्या यूज़ किया, pesticides यूज़ कर ले, ये सारे केमिकल्स यूज़ करे। दूसरी चीज़ जो हमने यूज़ करी है वो हमने यूज़ करी है सिंथेटिक फर्टिलाइजर्स। फर्टिलाइजर्स क्या यूज करी है, सिंथेटिक फर्टिलाइजर्स। सिंथेटिक फर्टिलाइजर्स फर्टिलाइजर क्यों यूज करा है, ताकि हमें अपनी क्रॉप की यील्ड हम लोग बढ़ा सके। क्या बढ़ा सके, क्रॉप की यील्ड बढ़ा सके। इसके अलावा हमें क्या देना पड़ेगा क्रॉप को, ग्रोथ एजेंट्स देने पड़ेंगे। क्या देना पड़ेगा, ग्रोथ एजेंट्स हमें अपने क्रॉप को देने पड़ेंगे, तभी तो ग्रोथ शो होगी। मतलब ऑलरेडी हमारे प्लांट्स के अंदर बहुत सारे growth hormones बनते हैं, हमें एक्सटर्नली प्रोवाइड करते हैं। फॉर एग्जांपल यार ग्रोथ तो आपकी बॉडी में भी हो रही है, लेकिन मम्मी बोलती है ना कि ये खा लो, ये खा लो, इससे हाइट बढ़ेगी, इससे दिमाग बढ़ेगा, ये करा करो, वो करा करो, तो वो सारी चीज़ें क्यों हो रही है, वो एक्सटर्नल फैक्टर्स है। इन प्लांट्स ने क्या बिगाड़ा है भाई, इनको भी दे सकते हैं। तो हम लोगों ने इसमें क्या डाला, ग्रोथ एजेंट्स भी डाले। ग्रोथ एजेंट्स के साथ साथ हमने इनमें हार्मोन्स की भी, हार्मोन्स भी यूज किया ताकि क्या हो सके, Agriculture में बढ़ाव आ सके, इंक्रीज हो सके क्या, Food Production. ठीक है, एक तो ये हो गया, एक ये हो गया टेक्निक। दूसरी थी ऑर्गेनिक Agriculture या फिर फार्मिंग। दूसरी क्या थी, ऑर्गेनिक Agriculture या फिर फार्मिंग।
ठीक है। अब यार ये तो कुछ नया है नहीं, है ना। आजकल ऑर्गेनिक दाल, ऑर्गेनिक चावल और पता नहीं क्या-क्या ऑर्गेनिक मिल रहा है, ठीक है। तो जब हम लोग ऑर्गेनिक वर्ड यूज़ करते हैं इन जनरल भी, ऑर्गेनिक वर्ड हम लोग कैसे यूज़ कर रहे हैं कि यार ऑर्गेनिकली हमने ये करा है। ऑर्गेनिकली यानी कि हमने किसी और मतलब किसी सिंथेटिक, किसी आर्टिफिशियल चीज़ की ज़रूरत नहीं पड़ी हमें, हमें आता था, हमने कर लिया, ठीक है। तो यहाँ पर भी ऑर्गेनिक एग्रीकल्चर या ऑर्गेनिक फार्मिंग का मतलब होता है जब किसी भी तरह की आर्टिफिशियल चीज़ को यूज़ नहीं किया गया है। तो यहाँ पर क्या मतलब है, no artificial, no artificial substance is used. अब क्यों नहीं किया गया है? क्योंकि अगर आर्टिफिशियल चीज़ें हम ज़्यादा यूज़ करेंगे तो नेचुरल चीज़ें ख़राब होती जाएंगी, टाइम के साथ डिग्रेड होती जाएंगी। तो वो रोकने के लिए क्या किया, ऑर्गेनिक फार्मिंग करनी शुरू करी। फॉर एग्जाम्पल हमने क्या यूज़ किया, हमने यूज़ किया मैन्योर, बायो फर्टिलाइजर्स। क्या यूज़ करा है, मैन्योर हमने यूज़ करे हैं, बायो फर्टिलाइजर्स। बायो फर्टिलाइजर्स यानी कि जो हमने किसी नेचुरल चीज़ों को यूज़ करके ही बनाए हैं विदाउट यूजिंग एनी केमिकल। इसके अलावा हमने ये क्या यूज़ करे हैं, बायो पेस्टिसाइड्स यूज़ करे हैं, ठीक है। क्या यूज़ करे हैं, बायो पेस्टिसाइड यूज़ करे हैं। बायो पेस्टिसाइड क्या कर रहे हैं यार, बायो पेस्टिसाइड पेस्ट को मारने वाले कुछ चीज़ें हैं, ठीक है। इसके अलावा हमने यूज़ करे हैं बायो कंट्रोल एजेंट्स। क्या, बायो कंट्रोल एजेंट्स। हम ऑर्गेनिक फार्मिंग में सब कुछ नेचुरल यूज़ करते हैं। क्या यूज़ करते हैं, सब कुछ नेचुरल यूज़ करते हैं, ठीक है। अब इनके वजह से, इन चीज़ों को यूज़ करने के वजह से क्या हो रहा था, इनको यूज़ करने के वजह से क्रॉप प्रोडक्शन इंक्रीज हो रही थी। इनको यूज़ करने के लिए क्या हो रही थी, crop production was in, crop production क्या हो रही थी, इंक्रीज। और सबसे बड़ी बात है, ये ये जितना भी ऑर्गेनिक फार्मिंग के वजह से हम लोगों ने काम करा है, ऑर्गेनिक फार्मिंग का जो भी हम लोग काम करते हैं, वो हम लोग क्या करते हैं, एक हार्मनी मेंटेन करते हैं बिटवीन नेचर एंड अस, कि हम तुम्हें हम नेचर को कोई प्रॉब्लम नहीं क्रिएट कर रहे हैं, वो हमें कोई प्रॉब्लम नहीं क्रिएट करेगा आगे जाके, है ना। तो उस हार्मनी में हमने क्या करा, हमने नई अच्छी खासी प्रोडक्शन हम लोगों ने क्रॉप की इस मेथड से करी, ठीक है। बट हाँ, एक्सपेंसिव होते हैं ऑर्गेनिक दाल चावल, एक्सपेंसिव होते हैं नॉर्मल वालों से ऑब्वियसली, ठीक है, वो तो होंगे। अब कुछ पाने के लिए कुछ खोना तो पड़ेगा, सबको पता है, है ना। तो कुछ पाने के लिए कुछ खोना पड़ेगा, इसी इसी चीज़ को लेके, इसी फ्रेज को लेके प्लीज़ पढ़ाई करो, अपना टाइम दो ताकि एक बहुत अच्छा टाइम आपके पास आए, ठीक है। अब यार हमने ये बात कर ली। अब थर्ड टाइप ऑफ मेथड जो हम लोग यूज़ करते हैं फॉर फूड प्रोडक्शन इंक्रीज करने में, that is genetically engineered crop based agriculture. तो थर्ड टाइप कौन सा है यार हमारा? Genetically engineered crop based agriculture, ठीक है, क्लियर है। हम लोग ये यूज करते हैं। तो एक साइंटिस्ट थे यार, एक इंसान थे जिनका नाम था नॉर्मन ई बो-, बोरलॉग। क्या था? नॉर्मन ई बोरलॉग। ये क्या थे? He was known as father of, uh, green revolution, ठीक है। क्या थे, कौन थे ये? एक इंसान थे नॉर्मन ई बोरलॉग। इनका क्या काम था यार? इनका क्या काम था? इनका काम था, दे वर, he was known as father of green revolution, father of green revolution. अब ये ग्रीन रेवोल्यूशन क्या चीज़ है यार, हैं? क्या बवाल है ये ग्रीन रेवोल्यूशन? अब जब भी हम लोग ग्रीन रेवोल्यूशन की बात करते हैं, जब उनके फादर की बात कर रहे हैं तो ऑब्वियसली ग्रीन रेवोल्यूशन के बारे में बात करेंगे। जब भी हम लोग ग्रीन रेवोल्यूशन की बात करते हैं, ये वो टाइम पीरियड था, ये वो मतलब एक वो साल थे जब क्या हो रहा था, जब आपका फूड प्रोडक्शन में, एग्रीकल्चरल प्रोडक्शन में एक सिग्निफिकेंट इंक्रीज हमें देखने को मिला। क्या मिला हमें? फूड प्रोडक्शन में, क्रॉप प्रोडक्शन में हमें एक सिग्निफिकेंट इंक्रीज देखने को मिला। तो हम लोगों ने उस पीरियड को क्या बोला? उसको पीरियड को बोला हमने ग्रीन रेवोल्यूशन। और स्पेसिफिकली यहाँ पर हम लोग बात कर रहे हैं ग्रेन्स की, यानी कि वीट राइस के प्रोडक्शन में हमें क्या मिला? हमें एक सिग्निफिकेंट इंक्रीज दिखा, तो उस पीरियड को हमने नाम दे दिया क्या? Green revolution. अब ये जो सिग्निफिकेंट इंक्रीज हम लोग ला रहे थे, ये सिग्निफिकेंट इंक्रीज जो हमें दिख रहा था, ये क्यों हो रहा था, कैसे हो रहा था? ये कैसे हो रहा था? क्योंकि हम लोग यूज कर रहे थे इम्प्रूव्ड क्रॉप, अ, वेराइटी। एक इम्प्रूव्ड क्रॉप वेराइटी हम लोग यूज कर रहे थे, जिसके वजह से क्रॉप यील्ड इंक्रीज हो रही थी। जिसके वजह से क्या हो रहा था? क्रॉप यील्ड इंक्रीज हो रही थी। इसके अलावा हम लोग better practices, better practices use कर रहे थे। फॉर एग्जाम्पल एक अच्छा मेथड ऑफ इरिगेशन हमने यूज करा, हमने सॉइल Conservation शुरू करी, तो ये सारी चीजें हमने क्या करा, बेटर मैनेजमेंट प्रैक्टिसेस भी हमने यूज करी, ठीक है। थर्ड चीज हमने क्या करा, that we use एग्रोकेमिकल्स। हमने क्या शुरू कर दिया यूज करना, एग्रोकेमिकल्स यूज करना शुरू कर दिया। तो अगर मैं ग्रीन रेवोल्यूशन की बात करूं बच्चों, ग्रीन रेवोल्यूशन क्या है? Period in which significant increase in the yield of crops, grains, और स्पेसिफिकली इसकी बात कर रहे हैं wheat and rice was observed. Specifically किसकी बात कर रहे हैं? वीट और राइस की सिग्निफिकेंट इंक्रीज हुई थी। क्यों हुई थी, कैसे हुई थी? क्योंकि वी यूज्ड, क्योंकि वी यूज्ड, uh, क्रॉप प्रोडक्शन हमने अच्छा यूज किया था, क्रॉप वेराइटी हमने यूज, अच्छी यूज करी थी, because we used improved crop varieties, है ना। कुछ चीज तुम यार अच्छी इस्तेमाल करते हो तो वो अच्छी निकलती है, है ना। पहले इस्तेमाल करो फिर विश्वास करो टाइप। तो हम लोगों ने क्या करा, क्रॉप क्रॉप वेराइटीज हमने इंप्रूव क्रॉप वेराइटी यूज करी, जिसके वजह से हम लोगों ने, हमें क्या मिला, हाई यील्डिंग वेराइटीज भी देख, हाई यील्डिंग वेराइटीज या हाई यील्डिंग क्रॉप्स मिले, ठीक है। इसके अलावा हमने बेटर मैनेजमेंट टेक्निक्स यूज करी, better management, better management practices हमने यूज करी, practices was used. For example आपका इरिगेशन हो गया, सॉइल कंजर्वेशन मेथड हो गया, ये सब हमने यूज करे। इसके अलावा हमने क्या यूज किया, यूज ऑफ एग्रोकेमिकल्स। क्या यूज करें, एग्रोकेमिकल्स। और इन सारी अच्छी अच्छी प्रैक्टिसेस से हमें क्या देखने को मिला, एक सिग्निफिकेंट इंक्रीज देखने को मिला, जिसको हमने क्या बोल दिया, हमने बोल दिया ग्रीन रेवोल्यूशन, ठीक है। अब मतलब कितना सिग्निफिकेंट इंक्रीज देखने को मिल गया होगा, जो इतना मतलब इतना फेमस हो गया, कितना ही देखने को मिल गया होगा। तो बच्चों ग्रीन रेवोल्यूशन के टाइम पे फूड प्रोडक्शन ट्रिपल हो गया था। कितना ट्रिपल हो गया था ग्रीन रेवोल्यूशन के टाइम पे, फूड सप्लाई वाज ट्रिपल, ठीक है। तो ग्रीन रेवोल्यूशन के अंदर क्या हुआ, फूड सप्लाई वाज ट्रिपल्ड। भाई साहब इतना ज्यादा, मतलब तीन गुना ज्यादा हो गया था क्या फूड सप्लाई। बट बट फिर भी सबको, फिर भी क्या आ रही थी यार, स्कारसिटी जैसी कंडीशन हमें देखने को मिल रही थी, फिर भी स्कारसिटी जैसी कंडीशन हमें देखने को मिल रही थी, यानी कि green revolution was not a successful, मतलब कंप्लीट सक्सेसफुल नहीं था, ठीक है, कंप्लीट सक्सेस नहीं था। अब क्यों नहीं था, why was green revolution was not completely successful? क्योंकि हमने क्या यूज किया, एग्रोकेमिकल्स यूज कर रहे थे। एग्रोकेमिकल्स यूज करने के वजह से, एग्रोकेमिकल्स यार बहुत महंगे हैं, every one, everybody can not afford it, तो एग्रोकेमिकल्स वर एक्सपेंसिव। दूसरी, कन्वेंशनल ब्रीडिंग प्रैक्टिसेस अभी भी यूज हो रही थी, क्या कुछ मॉडर्न नहीं यूज कर रहे थे, हमने बस प्रैक्टिसेस थोड़ी सी चेंज करी, लेकिन conventional breeding practices were going on. अब जो न्यू वेराइटीज रिक्वायर्ड थी, जो न्यू वेराइटीज हम बना रहे थे, उनको लार्ज अमाउंट ऑफ फर्टिलाइजर्स की ज़रूरत पड़ रही थी। अब अगर लार्ज अमाउंट ऑफ फर्टिलाइजर और पेस्टिसाइड यूज़ होगा किसी भी फील्ड में तो साइड इफेक्ट तो देखने को मिलेंगे, है ना, साइड इफेक्ट तो देखने को मिलेंगे। तो हम लोग बोल सकते हैं that green revolution was not a complete success because, uh, क्या हो रहा था, एग्रोकेमिकल्स वर एक्सपेंसिव। दूसरा मैं लिख देती हूँ, बोलोगे मैम ने लिखा नहीं, green revolution was not a complete success. और ऐसा क्यों था मेरे बच्चों? क्योंकि जो एग्रोकेमिकल्स हम लोग यूज कर रहे थे, एग्रोकेमिकल्स वर, uh, एक्सपेंसिव, ठीक है, एग्रोकेमिकल्स एक्सपेंसिव थे, conventional breeding methods were used, ठीक है, कन्वेंशनल ब्रीडिंग मेथड्स यूज हो रहे थे। थर्ड चीज क्या हो रही थी? थर्ड चीज हो रही थी दैट जो न्यू वेराइटीज हम बना रहे थे या न्यू वेराइटीज जो बन रही थी, new varieties required large amount of pesticides and fertilizer, जिसके वजह से क्या हो रहे थे, साइड इफेक्ट्स हो रहे थे। साइड इफेक्ट कैसे हो सकते हैं यार? आपकी सॉइल की फर्टिलिटी कम हो सकती है। अगर सॉइल की फर्टिलिटी कम हो गई यानी कि फिर उसके बाद कुछ उगे, उगना उगाना ही उसमें क्या हो गया, हो जाएगा, प्रॉब्लमैटिक हो जाएगा। तो हमें अपने सॉइल का भी ध्यान रखना है, ठीक है, हमें अपना, अपने सॉइल का भी ध्यान रखना है। तो ये जितनी भी प्रॉब्लम्स थी, है ना, ये जितनी भी प्रॉब्लम्स थी ये सब कौन सॉल्व कर सकता था? All this can be solved by अपना क्या बढ़ रहे हैं हम लोग, जेनेटिकल, genetically modified crops, ठीक है। इन सबको सॉल्व करने के लिए हमारे पास क्या है, अब हमारे पास है genetically modified crops, ठीक है। Genetically modified crops हम लोगों ने यूज करे। अब इन सब का सोल्यूशन है ना, five problems one solution, L'Oreal की बात नहीं कर रहे हैं, genetically modified crops की बात कर रहे हैं यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पर क्या यूज करा, genetically modified crops हम लोगों ने यहाँ पर यूज करे, ठीक है। इन सबको कैसे ठीक करा, genetically modified crops use करके, जिसके अंदर हमने क्या टेक्निक, टेक्निक यूज करी, we used gene cloning, ठीक है। हमने क्या यूज किया, जीन क्लोनिंग। अब जीन क्लोनिंग में हमने क्या किया, डायरेक्टली प्लांट के जीनोटाइप में ही चेंजेस कर दिए, ठीक है। डायरेक्टली चेंजेस कहाँ कर दिए हमने, प्लांट के ही जीनोटाइप में चेंजेस कर दिए, जिसके वजह से उसने हाई यील्ड क्रॉप दिया, हाई क्वालिटी क्रॉप देना शुरू कर दिया, ठीक है। तो हमने यहाँ पर जीन क्लोनिंग में क्या करते हैं हम लोग, basically direct changes in the genotype of plant. हमने क्या करा, direct changes in the genotype of plant, ठीक है, क्लियर है, इतना क्लियर है। अब ये जो चेंजेस जीन, हमें इतनी देर से बोल रही हूँ, जीन चेंज करेंगे, जीन चेंज करेंगे, जीन में ऑल्टरेशन करेंगे, इसमें ऑल्टरेशन करेंगे, ऑल्टरेशन करनी कैसे है, या तो हम लोग जीन ऐड कर सकते हैं या हम लोग जीन सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं, दो चीज हम लोग कर सकते हैं। या फिर हम लोग जीन क्लोनिंग में क्या कर सकते हैं, जीन एडिशन कर सकते हैं, या हम लोग क्या कर सकते हैं, जीन सब्ट्रैक्शन कर सकते हैं। क्या कर सकते हैं, जीन सब्ट्रैक्शन हम लोग कर सकते हैं। अब जब भी हम लोग जीन एडिशन, और नाम से ही पता चल गया है, जब भी हम लोग एक या एक से ज्यादा जीन ऐड कर रहे हैं तो हम लोग कर रहे हैं जीन एडिशन। एक जीन या तो हम लोग इनएक्टिवेट कर रहे हैं या पूरी तरह से उस जीन को हटा ही दे रहे हैं, तो हम लोग उसको क्या बोलते हैं, हम लोग बोलते हैं जीन सब्सट्रैक्शन। क्या बोलते हैं, जीन सब्ट्रैक्शन। तो इन दोनों मेथड के यूज से, इन दोनों मेथड के यूज से हम लोग क्या कर सकते हैं, हम लोग प्रोड्यूस कर सकते हैं अपने genetically modified crops, ठीक है। हम लोग क्या प्रोड्यूस कर सकते हैं, genetically modified crops, ठीक है। अब होते क्या हैं, अब एक बार डेफिनेशन लिख लेते हैं, है ना, डेफिनेशन लिख लेते हैं। किसकी डेफिनेशन लिखनी है ये पूछ रहे हो, हम लोग लिख रहे हैं डेफिनेशन किसकी, ट्रांसजेनिक organisms की या genetically modified organism की।
ठीक है, अब जब भी हम लोग, अ, genetically modified organism या ट्रांसजेनिक organisms की बात करते हैं तो any organisms whose gene was altered by manipulation are called as genetically modified organism या फिर ट्रांसजेनिक ऑर्गेनिज्म। तो क्या है definition? Any organism whose gene was altered by manipulation, any organism whose gene was altered by manipulation. अब वो मैनिपुलेशन दोनों तरह की हो सकती है, जीन एडिशन भी हो सकती है और जीन सब्सट्रैक्शन भी हो सकती है। तो इस तरह से ऑर्गेनिज्म को हम लोग क्या बोलते हैं, हम लोग बोलते हैं ट्रांसजेनिक, अ, ऑर्गेनिज्म या genetically modified organism. ठीक है, अब जीन मॉडिफिकेशन, अ, की जब हम लोग बात करते हैं, जीन को हम लोग मॉडिफाई करने की बात करते हैं, तो उस जीन मॉडिफिकेशन से हम करना क्या चाहते थे, है ना। उस जीन मॉडिफाई करके, एडिशन करके, निकाल के, बंद करके, एक्टिवेट करके, इनएक्टिव करके करना क्या चाह रहे थे। तो जीन मॉडिफिकेशन से क्या क्या हुआ, हम लोग क्या लिख लेते हैं, अ, जीन मॉडिफिकेशन ने क्या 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 नहीं क्या क्या किया। ठीक है, जीन मॉडिफिकेशन हैज क्या क्या किया जीन मॉडिफिकेशन ने। सबसे पहले क्रॉप्स को मोर टॉलरेंट बनाया, अ, against abiotic factors. Abiotic factor climate, temperature, इन सब के अगेंस्ट क्या बनाया, मोर टॉलरेंट बनाया। ठीक है, अ, crops were made more tolerant to abiotic factors. ठीक है, क्या किया, और भी ज्यादा इनको क्या करा, टॉलरेंट बना दिया कि अब ये किसी भी क्लाइमेट में रह सकते हैं, मतलब किसी भी नहीं बट हाँ इनको और टॉलरेंट बनाया ताकि ये अपना, अ, क्या करे, प्रोडक्शन अच्छा कर सके। ठीक है, सेकेंड चीज क्या करी होगी, they reduced, uh, reduce the use of, uh, chemical pesticide, है ना। केमिकल पेस्टिसाइड के, अ, यूज को क्या कर दिया, रिड्यूस कर दिया। Reduce the use और reliance on chemical pesticide. Chemical pesticide का यूज़ बहुत ज़्यादा मिनिमाइज कर दिया। थर्ड चीज़ जब हम लोग बात करते हैं किसकी, आ, कि हमने जी, जेन, जीन मॉडिफिकेशन क्यों की है, जीन मॉडिफिकेशन हम लोग और कैसे कर सकते हैं, to reduce post harvest loss, ठीक है, reduce post harvest loss. Harvest होने के बाद जब हार्वेस्टिंग हो जाती है, कंप्लीट हो जाती है, तो बहुत ज़्यादा लॉस होता है सॉइल को, ठीक है, तो उन सारी चीज़ों को रिड्यूस करने में भी जीन मॉडिफिकेशन ने हेल्प करी थी बाबा। उसके अलावा क्या करी थी, एफिशिएंसी इंक्रीज करी थी ऑफ मिनरल यूजेज। क्या करी थी, एफिशिएंसी इंक्रीज करी थी ऑफ मिनरल यूजेज, ठीक है, they increase the efficiency of, increased efficiency of mineral usage, ताकि क्या हो, फर्टिलाइजर्स के ज़्यादा इस्तेमाल ना करने, मतलब क्या हो, ताकि आपका सॉइल की फर्टिलिटी एग्जॉस्ट ना हो, ताकि सॉइल की फर्टिलिटी एग्जॉस्ट ना हो। और क्या करा था, और क्या कर सकते थे यार हम लोग इससे, और हम लोगों ने सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ करी थी that it helps to enhance the nutritional capabilities या क्वालिटीज। क्या करा था, एनहांस करा था न्यूट्रिशनल कैपेबिलिटीज। क्या करा था, न्यूट्रिशनल वैल्यू ऑफ फूड को इंक्रीज करा था, ठीक है, increased nutritional value of food. For example vitamin A, vitamin A enriched rice बनाया था, एक ऐसा राइस बनाया था which was enriched, मतलब बहुत ज़्यादा विटामिन ए उसके अंदर प्रेजेंट था, एनरिच्ड राइस, ठीक है, ठीक है, क्लियर है। तो हम लोगों ने क्या किया, हम लोगों ने ये सारी चीज़ें करी थी। जब हम लोग आ, किसकी बात करते हैं, जब हम लोग बात करते हैं आपका ग्रीन रेवोल्यूशन की, जीन मॉडिफिकेशन की, इन सारी चीज़ों की हम लोग जब भी बात करते हैं, ठीक है, क्लियर है, क्लियर है बच्चों, ओके। नाउ, नाउ अब हमने लास्ट चीज़ जो बोली, हमने बोला कि यार इन लोगों ने ना विटामिन ए एनरिच्ड राइस बनाया था। तो सबसे पहला जो एग्जाम्पल है जो हम लोग पढ़ने वाले हैं that is golden rice. क्या है, क्या नाम है उनका, उनका नाम है गोल्डन राइस। अब सोने के राइस नहीं है, नाम राइस गोल्डन राइस दे रखा है, बट, आ, सबसे पहले तो ये डेवलप किसने किया था, it was developed by Ingo Potrykus and Peter Beyer. किसने किया था, developed by इंगो, इंगो एंड पीटर, इन दोनों ने क्या किया था, गोल्डन राइस को बनाया था, डेवलप किया था। इसके अंदर क्या किया था इन्होंने, कॉम्बैट किया था किस चीज़ का, विटामिन ए का और आयरन डेफिशिएंसी का, ठीक है। क्या किया था, they combated, combat vitamin A and iron deficiency, ठीक है, क्लियर है, क्लियर है, ठीक है। अब हम मतलब गोल्डन राइस भी तो किसी राइस से बनाया होगा ना, मतलब transgenic, it is a transgenic rice है ना, तो कोई तो होगा जो पहले से प्रेजेंट होगा जिसके अंदर ये चेंजेस आए होंगे। तो golden rice is the transgenic variety of Oryza sativa, ठीक है, it is the transgenic variety of Oryza sativa. ये क्या है, दिस, ये वो राइस है जिसमें चेंजेस आए, जिसके वजह से हमें क्या मिला, गोल्डन राइस देखने को मिला। अब गोल्डन राइस में करा क्या था, गोल्डन राइस में क्या किया था, बीटा कैरोटीन को इंक्रीज करा था। क्या किया था, बीटा कैरोटीन को इंक्रीज करा था, जिसके वजह से क्या था, बीटा कैरोटीन क्या हुआ, क्या है, एक तरह का प्रो विटामिन ए है, यानी कि इनएक्टिव फॉर्म में रहता है, ठीक है। तो हम लोगों ने क्या किया, हमने गोल्डन राइस में, हमने नहीं मतलब इन्होंने, पीटर जी ने गोल्डन राइस में क्या करा, विटामिन ए को ज्यादा करा और इसके साथ साथ हमने क्या करा, pro vitamin, sorry vitamin A बोलती हूँ, बीटा कैरोटीन, बीटा कैरोटीन के लेवल्स बढ़ाए और प्रो विटामिन ए के भी लेवल्स बढ़ाए। प्रो है, प्रो वर्ड आगे लगा है, यानी कि इट इज इनएक्टिव, क्या है, इनएक्टिव है, ठीक है। अब हो क्या रहा था कि ये जो बीटा कैरोटीन है ना, it is the principal source of vitamin A, यानी कि ये वो सोर्स है, मेजर सोर्स है, इंपॉर्टेंट सोर्स है, प्रिंसिपल सोर्स है, जिससे क्या मिल रहा है, विटामिन ए मिल रहा है। इसलिए हमने क्या करा, गोल्डन राइस में इसकी क्वांटिटी बढ़ाई, ठीक है। ये क्या है, it is the principal source of, principal source of vitamin A, ठीक है। अब विटामिन ए बढ़ाना था तो हमें बीटा कैरोटीन बढ़ाना पड़ा। अब जो नए राइस बने थे, मतलब जो नए राइस बने थे, ये नाम गोल्डन राइस क्यों पड़ा, क्योंकि जो नए राइस बन रहे थे ना, वो बेस से क्या थे, वो बेस से येलो कलर के थे। वो येलो कलर होने के वजह से इनका नाम पड़ा है गोल्डन राइस। अब वो येलो कलर क्यों था, yellow colour was due to the presence of beta carotene, ठीक है। किसके वजह से, बीटा कैरोटीन के वजह से। ये क्या थे, येलो कलर राइस थे, अब ये येलो कलर क्यों आ रहा था? क्योंकि किसके वजह से? बीटा कैरोटीन की प्रेजेंस के वजह से येलो कलर देखने को मिला था, ठीक है। अब ये गोल्डन राइस हुआ, हमने विटामिन ए बढ़ा दिया, हमने बीटा कैरोटीन बढ़ा दिया, ये हुआ कैसे, क्यों हुआ, कैसे हुआ? मेन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि कैसे हुआ। तो हमने क्या किया, जब हम लोगों ने इस प्रो-, इसके प्रोसेस की बात करते हैं, हमने क्या किया, हमने लिया जीन ऑफ बीटा कैरोटीन, ठीक है। क्या लिया हमने? Gene of, gene of beta carotene taken out. अब ये टेकन आउट तो चलो ठीक है, हमने ले लिया। किससे लिया था? हमने लिया था टेम्परेट डैफोडिल से। किससे लिया था? हमने लिया था टेम्परेट डैफोडिल से, ठीक है। आ, एक मिनट, किससे लिया हमने? From temperate garden daffodil. इससे हमने क्या ले लिया यार, इससे हमने बीटा कैरोटीन बनाने वाला जीन ले लिया, बीटा कैरोटीन एनकोड करने वाला जीन ले लिया। अब इस जीन को, इस बीटा कैरोटीन वाली जीन को हमने इंसर्ट कर दिया किसमें, into temperate strain of rice में। This was inserted into, inserted into temperate strain of rice. अब ये जब इसमें होस्ट में डाला, मतलब हमने कहाँ डाला, राइस में डाला, तो किसी के थ्रू डाला होगा, किसी के यूज से, किसी मेथड, ट्रांसफॉर्मेशन मेथड को यूज किया था हमने। यहाँ पर प्लांट्स के लिए कौन सा था, एग्रोबैक्टीरियम। हमने यहाँ पर क्या करा, यूजिंग एग्रोबैक्टीरियम इंसर्ट करा, यूजिंग एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमीफेशियंस। एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमीफेशियन को यूज करते हुए हमने क्या करा, इंसर्ट करा किसको, बीटा कैरोटीन वाली जीन को in the strain of rice, ठीक है। अब जैसे ही ये, ये क्या हुआ फिर, ये एक्ट करा एज वेक्टर, ठीक है। अब जैसे ही ये इंसर्ट होगा तो हमें क्या मिल गया, हमें मिल गया अपना गोल्डन राइस। अब इस गोल्डन राइस ने क्या करा, इस गोल्डन राइस का मैंने बताया क्या था, पेल येलो कलर था ड्यू टू बीटा कैरोटीन। तो इस तरह से हमें विटामिन ए एनरिच्ड राइस मिला, जिसको हमने बोला, अ, गोल्डन राइस, ठीक है। क्लियर है, क्लियर है, डन है, ठीक है। तो आज के चैप्टर में इतना ही, ठीक है, मतलब आज के लेक्चर में इतना ही, चैप्टर तो अभी शुरू ही हुआ है। नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग करने वाले हैं बहुत सारी और चीज़ें, ठीक है, बहुत सारी और चीज़ें करेंगे हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में, ठीक है। तो बच्चों मिलते हैं अगले लेक्चर में, ये प्लीज़ पढ़ लेना, है ना, बहुत इंपॉर्टेंट है, नंबर बढ़ के आएंगे, मुझे पता है, गारंटी बोल दे रही हूँ कि पढ़ोगे मुझसे ढंग से तो नंबर आएंगे, कुछ छोड़ के नहीं आओगे। इतने सुंदर सुंदर प्यारे प्यारे नोट्स बना रही हूँ यार, पढ़ लो, पढ़ लो ना, ठीक है। चलो मिलते हैं अब न-, अ, नए अगले क्लास में, ठीक है। बाय बच्चों।
Check, check it.